Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए लेकर आई हूं आपकी क्लास class 12 की हिंदी की बुक अंतरा भाग दो के गद्य खंड का दसवां अध्याय। दसवां अध्याय है Kutaj. ये लिखित है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा। ये हिंदी के गद्य खंड के, हमारे हिंदी साहित्य के गद्य खंड के में निबंध विधा में लिखा गया है। अब Kutaj होता क्या है? Kutaj एक पौधा है। ये हिमालय पर्वत की विकट परिस्थितियों में पैदा होता है। इसमें फूल भी खिलते हैं। तो ये इस फूल में ना गंध होती है, मतलब ना सुगंध होती है, ना इतना रूप होता है, लेकिन तब भी जो है हमारे लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने बोला है, ये चीज़ हमको समझाने के इस पाठ के माध्यम से बताया है कि मनुष्य को भी इसी प्रकार का होना चाहिए। जैसे विषम परिस्थितियों में भी ये अपने आप को बनाए रखता है ये पौधा, और जो है अपने आप को खिल खिलता खिलाता है, उसमें फूल भी खिलते हैं, सब कुछ होता है। तो मनुष्य को भी इसी तरह विषम परिस्थितियों में कभी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और अपने आप को बनाए रखना चाहिए। तो यहाँ पर अब हम इस निबंध को पढ़ेंगे कि ये निबंध क्या है। तो उससे पहले हम देखेंगे इस पाठ का परिचय। Kutaj हिमालय पर्वत की ऊंचाई पर सूखी शिलाओं के बीच उगने वाला एक जंगली फूल है। इसी फूल की प्राकृतिक प्रकृति पर यह निबंध Kutaj लिखा गया है। Kutaj में ना विशेष सौंदर्य है ना सुगंध, फिर भी लेखक ने उसमें मानव के लिए एक संदेश पाया है। Kutaj के अपराजय जीवन शक्ति है, स्वावलंबन है, आत्मविश्वास है और विषम परिस्थितियों में भी शान के साथ जीने की क्षमता है। वह समान भाव से सभी परिस्थितियों को स्वीकारता है। मतलब उसके पास जो परिस्थितियां हैं वो बहुत विकट है। हिमालय पर्वत ठंडा है, बंजर रहता है, वहां पर इतनी ठंडक रहती है कि वहां पर पानी भी जल्दी नसीब नहीं होता। इस परिस्थिति में भी वो अपने आप को खिलाता है और समान भाव से खिला रहता है। कहने का मतलब ये नहीं है कि मुरझा रहा है, कुछ कर रहा है, मतलब उसके अंदर का जो भाव है वो हमेशा दूसरों को प्रसन्न करने के भाव ही रहते हैं। उसको देखकर, इतनी विकट परिस्थितियों में देखकर भी हम लोगों को बड़ा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मनुष्य को भी ऐसे ही रहना चाहिए। पर्वत शोभा निकेतन माने गए हैं। हिमालय को पर्वत पृथ्वी का मानदंड कहा जाता है। इसे शिवालिक श्रृंखला भी कहते हैं। मतलब ये जो पर्वत हैं ये जो है हमारी पृथ्वी पर जो है हर एक चीज को खींचते हैं। जैसे हिमालय ना हो तो हमारे यहाँ मौसम की परिस्थितियां बदल जाएंगी, भारत में मौसम की परिस्थितियां बदल जाएंगी, तो हिमालय बहुत जरूरी है। उसी तरीके से जो हिमालय है उसे शिवालिक श्रृंखला कहा जाता है, कहा जाता है शिवशंभू वहां बसते हैं।
शिवालिक का अर्थ है शिव के जवा जटाजूट का निचला हिस्सा, जटाजूट का निचला हिस्सा जो होता है। यहाँ पर पेड़ पौधों की जड़ें काफी गहरी पैठी रहती हैं। ये भी पाषाण की छाती फाड़कर ना जाने किस अतल गाह में अपना भोग खींच लाते हैं। मतलब यहाँ पे जो पेड़ उगते हैं पथरीले में और उनकी जड़ें बहुत अंदर तक होती हैं, जहां पर इनको भोजन मिलता है, मतलब एकदम पत्थर को फाड़ते हुए तक अंदर होती है और कहीं पत्थर की गहराई से वो अपने लिए भोजन खींचती है। मतलब मिट्टी सॉइल जो मिलती है उनको बहुत अंदर मिलती है, जहां से वो अपने लिए पोषक खींचते हैं ये पौधे। शिवालिक की सूखी नीरस पहाड़ियों पर वृक्ष अलमस्त हैं। मतलब जो शिवालिक की जो सूखी पहाड़ियां हैं, भाई जब बर्फ रहेगी तो वहां पे ज्यादा हरियाली तो रहती नहीं है, तो उन सूखी पथरीली पहाड़ियों पर भी जो पेड़ उगते हैं वो बिल्कुल मस्त रहते हैं। किसी का नाम कुल और किसी का शील का नहीं पता, मतलब कौन कहाँ किस वंश का वो पेड़ है, कहाँ से आया है, कुछ नहीं पता होता, मगर खड़े रहते हैं बिल्कुल मदमस्त होकर। ये अनादिकाल से ऐसे हैं, मतलब कब से उग रहे हैं नहीं पता। इन्हीं में से एक छोटा सा बहुत ही ठिंगना पेड़ है Kutaj. एक बहुत ही छोटा, ठिंगना मतलब बहुत लंबा नहीं होता, छोटा सा पेड़ होता है जिसे बोलते हैं Kutaj. अजीब सी अदा है, मुस्कुराता सा जान पड़ता है। अब वो छोटा सा है तो उसको देखता है जैसे लगता है कि बहुत सारे पेड़ों के बीच में वो मुस्कुरा रहा है। लेखक को उसका नाम याद नहीं आता, उसे लगता था कि नाम में क्या रखा है, नाम की जरूरत हो तो सौ दिए जा सकते हैं, पर मन नहीं मानता। नाम इसलिए बड़ा नहीं है कि वह नाम है, वह इसलिए बड़ा होता है कि उसे सामाजिक स्वीकृति मिलनी होती है। नाम उस पद को कहते हैं जिस पर समाज की मुहर लगी होती है। अब उन्हें जो हमारे लेखक हैं उन्हें नाम याद नहीं रहते, तो उसी तरह जब वो पेड़ उन्होंने देखा तो उसका भी नाम उनको याद नहीं रहा, लेकिन तब भी उन्होंने सोचा नाम क्या, नाम में क्या रखा है भाई, गुड़ में छिपा होता है, लेकिन नहीं, नाम का अपना स्वरूप। भाई इस समाज में नाम एक पद का नाम है, मतलब हम यहाँ पर हैं क्यों? क्योंकि ये हमारा नाम है, हम हमें किस नाम से, हमारा जो नाम है वही हमारी आइडेंटिफिकेशन है। तो इस समाज में रहने के लिए नाम का बहुत जरूरी। भाई कहने को तो पेड़ बहुत से हैं, बहुत से पेड़ होते हैं, लेकिन नाम है भाई, आम का पेड़ है, इमली का पेड़ है, नीम का पेड़ है, हर चीज का नाम जरूरी है, नाम दिया गया है क्योंकि समाज में हर एक पद के ऊपर नाम देना पड़ता है। Kutaj को गांठे का साथी कहा गया है क्योंकि Kutaj की कठिनाई के समय में काम आया है। कालिदास जब रामगिरी पहुंचे तब उन्होंने इसी Kutaj का आश्रय देकर मेघ को अभ्यर्थना की थी। उस समय उन्हें कोई और फूल नहीं मिला।
तब Kutaj ने उनके संतप्त चित्त को सहारा दिया था। अब Kutaj गाढ़े का साथी होता है, गाढ़े का मतलब मुश्किल का साथी होता है, मुश्किल समय में भी वो खिला रहता है। तो Kutaj पेड़ क्या है, वो मुश्किल समय का साथी होता है। जब पहाड़ी, पहाड़ों में एकदम विषम परिस्थितियां होती हैं तो वो एक पेड़ छोटा सा हमें बहुत हिम्मत बंधाता है। अब क्यों यहाँ पर कालिदास जब रामगिरी पहुंचे थे, मेघनाथ जब मेघदूत लिखी थी उन्होंने, मेघदूत में रामगिरी पर्वत जब पहुंचे थे तब उन्हें जो है उन्होंने पेड़ मेघों से आम, आम, क्या कहते हैं प्रार्थना करी थी, मेघों से प्रार्थना करी थी आओ और बरसो। भाई आ के आने के लिए बोला था क्योंकि जब मेघ आएंगे तो उसी के माध्यम से वो अपनी प्रेमिका को जो है पत्र भेजते। तो उन्होंने मेघों को किस, किसकी प्रार्थना करके बुलाया था, Kutaj की प्रार्थना कहकर ही बुलाया था कि भाई ये ठगना सा पौधा भी बारिश की आशंका की आशा रखता है, आओ और बरसो। भाई वो आएंगे बरसेंगे, तो जब आएंगे तो उनका जो प्रेम पत्र है वो उनकी प्रेमिका के पास लेकर जाएंगे। तो इसी, और जब वो आए तो इसी Kutaj ने जो ना उनका जो इतना बेचैन दिल था कालिदास का, उसे बहुत ही जो है सांत्वना पहुंचाई थी। Kutaj का क्या अर्थ है? Kutaj अर्थात जो कुट से पैदा हो। आप Kutaj शब्द को देखिए, उन्होंने अलग अलग तोड़ा, यानी जो कुट से पैदा, कुट शब्द से। कुट घड़े को कहते हैं और घर को भी कहते हैं। कुट का मतलब होता है घड़ा भी और घर भी। कुट अर्थात घड़े से उत्पन्न होने के कारण अगस्त मुनि को Kutaj कहा जाता है। कुट यानी घड़े से उत्पन्न हुए, घड़े से उत्पन्न हुए थे अगस्त मुनि, इसलिए उन्हें Kutaj भी कहा जाता है। एक जरा गलत ढंग से दासी कुटनी कही जाती है, मतलब जिसके रूप रंग चाल ढाल अच्छी ना हो ऐसी दासी को क्या बोला जाता है, कुटनी। संस्कृत में उसे कुनी कहा जाता है और संस्कृत में उन्हें क्या बोलते हैं, कुनी। Kutaj का पौधा लहराता रहता है, वह नाम और रूप दोनों से अपनी अपराजय जीवन शक्ति की घोषणा करता है। विषम परिस्थितियों में लहराता रहता है और लहराते हुए अपने अपराजय स्थिति, मतलब उस वो इतनी विकट परिस्थितियों में है, यानी अपराजय है, किसी कोई भी उसको जीत नहीं पाया, और उस स्थिति में वो हमेशा लहराता और मुस्कुराता रहता है। वह धधकती लू में भी हरा भरा बना रहता है। वह कठोर पत्थर के बीच रुके अज्ञात जल स्रोत में से बर बस रस खींचकर सरस बना रहता है। वह सूने गिरी कातर में भी मस्त बना रहता है। मतलब हर परिस्थिति में, सूख लू में हो तो वो रहेगा, रेगिस्तान में हो तो हो, तालाब कहीं दूर हो तो भी वो अपना जल खींच लेता है। हर परिस्थितियों में वो अपने आप को बनाए रखता है।
वह कठोर पाषाण को भेद कर पाताल की छाती चीर कर अपना भोग्य संग्रह करता है। मतलब भाई पत्थर के ऊपर भी उग जाता है, लेकिन उसकी जड़ें एकदम बहुत अंदर तक होती है, मतलब पत्थरों तक को चीर के उसकी जड़ें अंदर होती है और वहां से वो अपने भोजन को खींच लेता है। वह उल्लास में झूमता है, यही उसकी जीवनी शक्ति होती है। पत्थरों और चट्टानों के बीच उगते हुए अपने जीवन को किसी उद्देश्य के लिए न्योछावर करने वाला kutaj का पौधा दुनिया को संदेश देता है कि यदि जीना चाहते हो तो कठिनाइयों से मत घबराओ और संघर्ष करते रहो। विषम परिस्थितियों में जीना सीखो, आत्मसम्मान के साथ जियो, शान के साथ जियो, जहां से भी संभव हो अपना भोग्य प्राप्त कियो करो। तो ये पौधा जो इतनी मुश्किलों में जी रहा है, सब कुछ कर रहा है, ये मनुष्य को इस चीज की प्रेरणा देता है कि जितनी भी विकट परिस्थितियां हो तुम हमेशा मुस्कुराते रहो और जितना भी कठिन तप करना पड़े, अर्थात वो पत्थर को चीर कर भी अपना भोजन प्राप्त कर रहा है, तो तुमको भी अगर इतनी ही विकट परिस्थितियों में मेहनत करनी पड़े करो, जितनी कठोर मेहनत करनी पड़े करो, घबराओ नहीं, हमेशा मुस्कुराते रहो और परिश्रम करते रहो। और तब अपना भोग अगर तुमको प्राप्त करना पड़े उन कठिन परिस्थितियों में, उन कठिन परिश्रम के बाद, तो भी तुम मुस्कुराते हुए उस भोग को प्राप्त करो। kutaj के जीवन से हमें यह सीख मिलती है कि हर हाल में जियो और मस्ती के साथ जियो, अपना आत्मसम्मान बनाए रखो, परोपकार के लिए जियो। मतलब वो हमें सीख देता है कि जितना जियो आत्मसम्मान के साथ जियो, परोपकार के लिए जो भाई वो अपने लिए तो नहीं जी रहा है, वो दूसरों के लिए। भाई पौधे किसके लिए जीते? दूसरों के लिए जीते। तो यहाँ पर वो परोपकार के लिए, दूसरों की भलाई के लिए जी रहा है, तो हमें भी दूसरों की भलाई के लिए जीवन यापन करना चाहिए। किसी की चापलूसी मत करो, मन पर नियंत्रण रखो। मतलब अपने कार्य को करने के लिए किसी की चापलूसी मत नहीं करो और अपने मन पे नियंत्रण नियंत्रण रखोगे तो चीजों को बहुत अच्छे से प्राप्त भी कर पाओगे। हमें जीवन में किसी भी कीमत पर हार नहीं माननी चाहिए। kutaj स्वार्थ के दायरे से बिल्कुल बाहर है, हमें भी स्वार्थी नहीं होना चाहिए। मतलब हमें हार नहीं माननी जितनी भी विकट परिस्थितियां हों, और स्वार्थी भी नहीं बनना, जैसे kutaj भी बिल्कुल स्वार्थी नहीं है। लेखक ने एक स्थान पर प्रश्न किया है कि kutaj क्या केवल जी रहा है? यह प्रश्न उठाकर लेखक ने मानवीय कमजोरियों पर टिप्पणी की है। मानव जरा भी मुसीबत आने पर दूसरों के द्वार पर भीख मांगने चला जाता है। kutaj का पौधा दूसरों का द्वार भीख मांगने नहीं जाता, वह बड़ी शान से अपने स्थान पर खड़ा रहता है। सामान्य मानव शक्तिशाली के सामने घुटने टेक देता है, उसमें आत्मविश्वास की कमी है। आज का मानव परमार्थ से दूर हटता चला जा रहा है। तो लेखक ने एक स्थान में इस पाठ में हमसे प्रश्न किया है, क्या kutaj सिर्फ जी रहा है? तो यहां इस माध्यम से उन्होंने ये नहीं बोला कि वो जी रहा है, यहां पर ये कटाक्ष है मानव जाति पर।
क्यों किया है? भाई जब मुसीबत आती है तो हम दूसरे के द्वार पे भीख मांगने के लिए खड़े हो जाते, मगर Kutaj कभी नहीं जाता। वो अपनी मुसीबत अपने जगह पर खड़े होकर स्वयं झेलता है। वो चाहे ऐसा नहीं है कि मुश्किल में है तो अपने घुटने टेक दे, नहीं। तो मानव क्या है, मानव हमेशा शक्तिशाली आदमी के सामने घुटने टेक देता है, लेकिन Kutaj ऐसा नहीं होता है। उसमें आत्मविश्वास की कमी नहीं होती, मानव में आत्मविश्वास की कमी होती है, इसलिए वो शक्तिशाली आदमी के सामने घुटने टेकता है। आज का मानव परमार्थ से दूर हटता जा रहा है। इसका मतलब क्या है, हम दूसरों की तरफ ध्यान नहीं देते, हम सिर्फ अपनी तरफ ध्यान देते हैं। हम खुद क्या कर सकते हैं, दूसरों की तरफ ध्यान दीजिए कि हम दूसरों की किस हद तक भलाई कर सकते हैं। हमारे से जितना पन पड़े हमें परमार्थ करना चाहिए। परमार्थ मतलब दूसरों की भलाई हमें करनी चाहिए। लेखक का कहना है कि स्वार्थ से बढ़कर जिजीविषा से भी प्रचंड शक्ति आवश्यक अवश्य है, और वह शक्ति है आत्मा की। मतलब हमारी जो भोग करने की जो इच्छा है वो हमारी आत्मा तक नहीं होनी चाहिए। इस शक्ति पर हमेशा ये ध्यान रखिए। होता ना हर चीज पाने की लालसा, अभिलाषा, इस पर कभी भी अपने आत्मा के ऊपर इसका कब्जा मत होने दीजिए। आत्मा को सर्वोच्च रखिए हुई आत्मा अगर सर्वोच्च है तो वो हमेशा आपको सही रास्ते पर लेकर जाएगी। आत्मा परमात्मा का अंश है और वह सभी में व्याप्त है। व्यक्ति की आत्मा केवल उसी तक सीमित नहीं है, वह व्यापक है। कहने का मतलब अगर मेरी आत्मा मेरे अंदर है तो ये सिर्फ मेरे अंदर नहीं, क्योंकि अगर मेरी आत्मा जीवित है तो मेरे से क्या होगा, वो हर बहुत मेरे आसपास रहने वाले सभी लोगों का भला करेगी। इसीलिए उन्होंने बोला आत्मा सिर्फ मनुष्य के अंदर ही तक नहीं है, वो व्यापक है। क्यों? क्योंकि हमारे कर्म व्यापक होंगे उसके जरिए, तो हम सब जगह विद्यमान होंगे अच्छे कार्यों के साथ में। यज्ञ याज्ञवल्क्य आत्मा का अर्थ कुछ और बड़ा करना चाहते थे। व्यक्ति को तब तक पूर्ण सुख का आनंद नहीं मिलता जब तक मनुष्य में अपने से सब और सब में आप, इस प्रकार समहिष्ट बुद्धि नहीं आती। अपने आप को दलित द्राक्षा की भांति निचोड़ कर तब तक सर्व के लिए न्यौछावर कर दिया जाता है, तब तक स्वार्थ, खंड, सत्य वह मोह को बढ़ावा देता है। तो यह क्या है, याज्ञवल्क्य जो है उन्होंने आत्मा के बारे में क्या बोला, भाई ये भी एक महाज्ञाता है। इन्होंने इसका अर्थ बोला कि मनुष्य के अंदर जो आत्मा होती है, जब तक हम उसे पूरा, हमारे अंदर जितनी शक्ति है उसको निचोड़ कर जब तक हम परमार्थ के लिए नहीं लगा देते, तब तक अंदर हमारे अहंकार भरा रहता है। तो अखंड सत्य को विद्यमान करने के लिए हमारे, हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम परमार्थ की तरफ, यानी कि दूसरों की भलाई की तरफ हमेशा अग्रसर रहें।
ऐसा व्यक्ति दयनीय कृपाण बन जाता है, वह तो स्वार्थ भी नहीं समझ पाता, परमार्थ तो दूर की बात है। और जो व्यक्ति इसके मोहपाश में बंध जाता है, यानी कि जो मोह में बंध जाता है, जो सिर्फ अपने लिए सोचता है, अपने लिए जीता है, ऐसा व्यक्ति तो कुछ सोच ही नहीं सकता, परमार्थ की बात तो दूर, क्योंकि अपनी इच्छाएं तो हम ता उम्र पूरी करते रहेंगे, कभी पूरी नहीं हो सकती। एक पूरी करेंगे तुरंत दूसरी आ जाती है। तो यहां पर यह होता है कि जब हम अपनी ही इच्छा पूरी अपने पे ध्यान नहीं दे पाएंगे तो हम परमार्थ की बात तो भूल ही जाइए। ऐसा व्यक्ति कभी परमार्थ नहीं कर सकता। Kutaj पार्थ में बताया गया है कि दुख और सुख तो मन के विकल्प हैं। वास्तव में सुखी व्यक्ति वह है जिसका मन वश में है और दुखी वह जिसका मन परवश में है। मतलब Kutaj में यह चीज बताई गई है कि व्यक्ति वही सुखी है जो अपने मन पर काबू कर सकता है। जो अपने मन पे काबू नहीं कर सकता वो कभी भी खुश नहीं रह सकता। हाँ, वो परवश में, परवश में मतलब हमें कोई चीज पसंद है, हमारा मन उसके वश में चला गया। मान लीजिए हमको चाहिए एक बड़ी गाड़ी चाहिए, तो मेरा मन उस गाड़ी में चला गया, भाई गाड़ी मिल गई तो हमें क्या चाहिए, एक बड़ा मकान चाहिए, हमारा मन वहां चला गया। भाई हमें एक लैपटॉप चाहिए, हमारा वहां चला गया। फिर उसके बाद हमें क्या चाहिए, भाई बहुत अच्छे अच्छे कपड़े चाहिए, वहां चला गया। खूब अच्छी ज्वेलरी चाहिए, वहां चला गया। तो यहाँ हमारा मन क्या है, हर जगह हर किसी चीज के वश में है। तो यहां पर हमें क्या देखना है कि हमारा मन हमारे वश में होना चाहिए। ठीक है, मिल जाएगा, इतनी क्या जल्दी है, अभी बहुत टाइम पड़ा है। तो अब हर चीज के लिए ललायत नहीं होना, जब समय होगा तो हर चीज अपने लिए होती जाएगी। यहां परवश होने का अर्थ है दूसरों की खुशामद करना, दांत निपोना, चाट, चाटुकारिता करना, जी हजूरी करना। इसलिए सुख और दुख की चिंता किए बिना हमें जीवन जीने की कोशिश करनी चाहिए। तो मतलब हमें अपना कार्य, जैसे अभी हमने बोला परवश में, अर्थात हमें ये चीज चाहिए, तो अब उस चीज को पाने के लिए अब हमारी इतनी कैपेसिटी नहीं है कि हम कर पाए, तो किसी की खुशामद करेंगे, किसी की चापलूसी करेंगे, तब हम उससे पैसे लेंगे, करेंगे, तब हमें वो चीज खरीद पाएंगे। तो यहां पर ये सब चीजें करना बिल्कुल भी सही नहीं है। तो उन्होंने यही चीज बोली है क्या, इसीलिए सुख दुख की चिंता किए बगैर हमें जीना चाहिए। हमें जो मिल रहा है हमें खुश रहना चाहिए। बहुत अधिक पाने की लालसा में क्या होगा, हम खुद को भी दुखी करेंगे और अपने आसपास भी हम जो है वो अच्छी चीजें नहीं छोड़ेंगे, अपने लिए अपने पीछे अच्छी चीजें नहीं छोड़ेंगे। तो इस तरीके से इस पाठ का सार हमने यहाँ पर खत्म किया। इस पाठ में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने जो हमें बताया, हमने पढ़ा। लेकिन आपको अगर और भी किसी पार्ट में कोई दिक्कत हो रही है या किसी और सब्जेक्ट्स में दिक्कत हो रही है तो बिल्कुल भी परेशान नहीं हुई। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है हमारी वेबसाइट magnetsbrain डॉट कॉम पे। आप वहां देखेंगे कि किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक की सभी क्लासेस अवेलेबल हैं। इनमें आप जो भी क्लास पढ़ना चाहते हैं बस आपको क्लास क्लिक करनी है। क्लास क्लिक करते ही आपके सामने उस क्लास में पढ़ाए जाने वाले सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे।
बस आपको सब्जेक्ट क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने में उस सब्जेक्ट में पढ़ाए जाने वाले जितने भी चैप्टर हैं वो आ जाएंगे। जैसे आपने किया तो जितने चैप्टर्स हैं सभी आ जाए। अब बस आप चैप्टर क्लिक करिए, आपके सामने उसमें जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए गए हैं चैप्टर के अंदर आपके वो आएंगे। आपको जो भी टॉपिक में डाउट हो रहा है आप क्लिक करेंगे और आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखिए, अपने जितने भी डाउट्स हैं उन्हें क्लियर करिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.